लंबे बाल की चाहा रखते हैं तो ये वीडियो हम आपके लिए एक बहुत ही खास जनकारी के लिए लाए हैं जो आपको सुन्तर घने लंबे बाल देगा खास कर अगर महिलाओं को अपने लंबे बाल करने हैं तो इससे बहतर और आसान उपाए आपके लिए कुछ और हो ही नहीं सकता वर्तमान समय में बहुत सारी महिलाओं अपने बालों को लंबा करने के लिए हेर टेटमेंट करती हैं ताकि उनके बाल कम जड़ें और अधिक से अधिक घने हो सकें लेकिन महंगे हेर टेटमेंट कराने के बहुजूद भी उन्हें कोई खास फाइदा नहीं मिलता है ऐसी इस्थित्ती से निरासा के अलावा कुछ भी उनके हाथ नहीं लगता बहुत सारी महिलाएं ऐसी भी होएं जो महंगे ट्रीटमेंट कराने के अलावा घरेलू उपायों को महतो देती हैं घरेलू उपाय अपनाने से आपको काफी बज़त भी होगी और साथ ही साथ है आपके बालों को किसी प्रकार की हानी भी नहीं होगी क्या कि ये नेचुरल है और सबसे सस्ता तरीका और बालों को लंबा और घना करने में 100% गारेंटेड जी हाँ दोस्तों आज हम आपको जो उपाय बताएंगे इससे आपके बाल 100% गारेंटी के साथ लंबे और घने हो जाएंगे लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखने होगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जान करें चुटे तो वीडियो को अंते जरूर देखें दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक करना ना भोलें इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दवाने के साथ ही आवल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड जाए इसके लिए आवल नटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नंबर एक जिया दोस्तों बालों की देख भाल के लिए नीबू का उपयाग सबसे ज्यादा होता है फंगल इंफिक्शन और डेंडरफ की समस्यस को दूर करने के लिए लाबदायक होता है बालों के ठीक से स सुखने के बाद सीर को सेमपू से धोलें बालों में कंडिशनर करना ने भूलें क्योंकि एलोवेरा लगाने पर बालों में कठोरता आ जाती है अब चाहें तो एलोवेरा लगाने से पहले बालों को इस टीम दे सकते हैं इससे भी बालों को फायदा मिलेगा नमबर तीन सबसे ज़्यादा घरेलू उपायों में सहद का इस्तिमाल होता है सहद एक प्राकृतिक मुश्चराइजर है बालों को जड़ से मजबूत करने में हैद मनतकार होता है हेल्दी हेयर और चमकदार बालों के लिए सेमपू में सहद मिलाकर लगाएं नियमित तोर पर ऐसा करने से बालों की चमक रेसमी होने लगती है इसके लिए आप दो चमक सेमपू में दो चमक सहद मिलाकर सेमपू करने से ज़्यादा फायदा होता है नमबर चार दोस्तों आवला बालों के लिए सबसे अच्छे उपचारों में से एक है आपने सायद अपनी माया दादी से आवले यदि आपके पास ताजा आमला उपलब्ध है तो आप इसे निचोड कर इसके रस को निकाल लें फिर इस रस से अपने बालों और स्कैल पर अच्छी तरह से मालिस करें थोड़ी दिर बाद अपने बालों को सैंपू से धो लीजिए अधिकतर और बहतर परढ़ाम के लिए सब हमारे बालों के विकास को बढ़ाते हैं इसमें मौझूद सल्फर तत्व बालों को थीक और साइनी बनाता है साथ ही उनकी लंपाई को भी तेजी से बढ़ाता है प्याज करा से सिर के बलड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और स्कैल्प को मजबूत बनाता है इसे अपके बाल सुस्थ होंगे और उनका विकास तेजी से होता है इसके लिए हपते में एक बार प्याज को काट कर उसका रस निकाल लें और उसे नाजल के तेल में डाल कर अपने बालों की जड़ों में लगाएं और बालों को अच्छे से मालिस करें इसके बाद अपने बालों को अच्छे से सैंपू कर लें